सभी मित्रों को Nana Nani ki Jadi buti चैनल में हार्दिक हार्दिक स्वागत है। जैसे कि आप देख रहे हैं, एक दहीमन प्लांट से हम आपका परिचय करा रहे हैं। बहुत समय से लोगों की मांग भी थी कि दहीमन प्लांट के नाम से कई लोगों की विभिन्न प्रजाति दिखा देते थे और दहीमन प्लांट तक पहुँच नहीं पा रहे थे। आज हम जबलपुर से करीब 55 और 60 किलोमीटर की दूरी पर यहाँ पर आए हुए हैं और एक भीगड़ जंगल है और जंगल के ऊपर एक पहाड़ी है जो 500 फीट के ऊपर है। अगर आप मित्रों, अगर आप वीडियो आप देख रहे होंगे तो ये बहुत ही ऊंचाई पर है। आओ चलें, हम आपको दिखाते हैं कि दहीमन प्लांट कैसा होता है, उसके पत्ते कैसे होते हैं और ये दहीमन प्लांट क्या-क्या काम आता है और आदिकाल से इस प्लांट पर क्या-क्या रिसर्च हुआ और क्या-क्या उपयोग किए जा रहे हैं। पहले हम आपको बता दें, दहीमन प्लांट हार्ट से संबंधित शराब छुड़ाने के लिए और कैंसर जैसी गंभीर बीमारी के लिए ये उपयोग किया जाता है। उपयोग कैसे किया जाता है, पहले हम आपको बता दें कि सबसे पहले ये स्पर्श जड़ी भी है, जिसे लोग कहते हैं कि स्पर्श मतलब स्पर्श या इसकी इसके तने की या तने की एक गुड़िया बनाकर अगर गले में लटका दी जाए तो आपका अनुपात जो ज़्यादा हाई बी बीपी या जिनको बढ़ता है तो एक अनुपात में हो जाता है। ठीक है। इसके बाद शराब छुड़ाने के लिए इसकी छा, छाल का, ये छाल है, इसका छाल को, छिलका को डेली दी जाती है। तो कित गंभीर गंभीर से गंभीर शराबी डेली पीने वाला भी अनुपात में आ जाता है और उसके क्लॉट जो अंदर जो खून में रक्त के अंदर जो शराब को अल्कोहल की मात्रा होती है उसको बहुत तत्काल सही करता है। सेकंड पार्ट में हम आपको बताएँगे कि दहमन प्लांट कैसा होता है और इसे कैसे हम पहचानें। तो दहमन प्लांट की ये देखिए पत्तियाँ होती हैं, वो पत्ती करने के बाद ये ऐसा दिखता है। इस पे अगर कोई भी स्पर्श कर दें या अगर किसी कांटे से लिख दें तो ये इसमें नाम उछल जाता है। आदिकाल से बहुत समय से हमारे बहुत भींगड़ जंगलों में पाया भी जाता है, लेकिन कि प्रवाची इसकी जो प्रजाति लुप्त होने जा रही है क्योंकि लोग इसका गलत उपयोग करते हैं। इसके उपयोग गलत करने से लोग ये आज पेड़ जो है लुप्त होने की कगार में है। और चूँकि मित्रों हमारे भारत देश में हमारे सोने की चिड़िया कहा गया है, आप सभी जानते हैं कि ऐसे ऐसे पेड़ हैं जिसे लोग अभी जानते नहीं हैं। पानी आपको पीने की ज़रूरत नहीं, आपको खाना खाने की ज़रूरत नहीं, ऐसी औषधि है उसको सेवन करने के बाद में आपको कोई चीज़ की ज़रूरत नहीं है। हमारे ऋषि मुनि जो थे हिंदुस्तान के, वो उपयोग करते थे। हमारे सनातन धर्म की परंपराओं में ये लेख भी है, बड़े-बड़े वेदों में इनका उल्लेख है। तो आज जो आपने दहमन का प्लांट देखे और अच्छे से आप देख लें, कहीं जंगल में आपको ये दिख जाए तो आप इसका पत्ते का उपयोग करें, इसकी छाल का उपयोग करें, इसको झाड़ झाड़ को ना काटें। अगर कहीं सूखा आपको तना मिल जाए तो उपयोग ज़रूर करें, क्योंकि इस पेड़ को हमें बचाना है। इस पेड़ को ज़्यादा से ज़्यादा हमें बचाना है और लगातार ऐसी औषधियों के विषय में हम जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा दे भी रहे हैं और आप तक ये वीडियो पहुँचे और आप इसका उपयोग करें। और सेकंड पार्ट में जैसे कि हमने बताया कि हार्ट से संबंधित जिसको ब्लॉकेज होते हैं तो वो दाएँ हाथ की कलाई में भी इसकी गुड़िया बना के अगर बांधे तो एक महीने के अंदर क्लाट कैसो भी क्लाट हो, ख़त्म हो जाएगा खून का। और इसका हम सेवन भी कर सकते हैं। कैंसर के रोगों में भी हमने आपको बताया कि सेवन कैसे करना है। तो आ, बहुत बहुत आप सभी का धन्यवाद आप इस वीडियो को देखने के लिए मित्रों, और आपने इस वीडियो को देखा कैसा लगे, आप ज़्यादा से ज़्यादा आगे अपने मित्रों को, सभी को, भाइयों को पहुंचाएं और सब्सक्राइब भी कराएं, ताकि आगे की जानकारियाँ के लिए हम आपको ज़्यादा से ज़्यादा ये वीडियो पहुंचा सकें। और आप सभी की ने इस वीडियो को देखा, मैं और सभी मित्रों को आप आगे पहुंचाएं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।